Good morning to all the students of second year electrical branch. आप लोगों का स्वागत है EE 201 के अगले E-Lecture में। तो स्टूडेंट्स, आज का हमारा टॉपिक है K-Map Part 2। इससे पहले वाला लेक्चर K-Map Part 1 था, जिसमें हमने K-Map को समझा था, उससे रिलेटेड जो भी बेसिक्स थे या फिर हम कह सकते हैं उससे रिलेटेड जो भी टर्मिनोलॉजीज थी, हमने उसको अंडरस्टैंड किया था। तो आज हम देखेंगे K-Map Part 2। तो एक बार फर्स्ट ऑफ ऑल मैं क्विक रिवीजन कर देता हूँ। पार्ट 1 में हमने क्या देखा था, K-Map से रिलेटेड हमने उसकी डेफिनेशंस को समझा था, मिन टर्म और मैक्स टर्म। K-Map एक और तरीका होता है अपार्ट फ्रॉम ट्रूथ टेबल, यानी ट्रूथ टेबल के बजाय और मतलब अगर हमारा कोई बुलियन एक्सप्रेशन है उसको हमें सिंप्लीफाई करना है, रिड्यूस करना है, तो वो हम K-Map की सहायता से कर सकते हैं। बस K-Map में हमें एक चीज़ का ध्यान रखना होता है कि K-Map आपको इजीली सॉल्व तो करा देगा, लेकिन अगर आपको उसके रूल्स, अगर उसके ग्रुपिंग के बारे में नहीं मालूम, जो कि हम आज के लेक्चर में डिस्कस करेंगे, तो आपके गलत होने की पूरी पूरी संभावना रहती है क्वेश्चन की। तो ट्रूथ टेबल के बजाय K-Map वैसे सिंपली मतलब सिंपली सिंप्लीफाई करने में ईजी रहता है। तो हमने कुछ K-Map को देखा था। ये जो पर्टिकुलर एक बॉक्स है, ये पूरा मतलब सिंगल, ये सिंगल बॉक्स, इसको तो हम सेल कहते हैं, ये जो सेल होते हैं। और हमने देखा था कि वेरिएबल क्योंकि कम्यूटेटिव है तो इधर हमने x1 लिया था, मतलब ये टू वेरिएबल K-Map है, और इधर x2। हम इसको इंटरचेंज भी कर सकते हैं 0 1 इस तरीके से। बस ये जो पर्टिकुलर मिन टर्म्स हैं m0 m1 m2 m3 m0 m1, मतलब ये तो रो वाइज चल रहा था और ये कॉलम वाइज है। तो मैंने सजेस्ट किया था कि हम एंटायरली सब्जेक्ट में रो वाइज को ही फॉलो करेंगे, क्योंकि कॉलम वाइज ही हम सॉल्व कर सकते हैं, आंसर सेम आता है, सॉल्यूशन सेम आता है, लेकिन बस उसमें कंफ्यूजन क्रिएट ना हो और आपके हैंड में एक प्रैक्टिस में चले तो वो ज़्यादा सही रहता है। तो अब हम आगे देखते हैं टू वेरिएबल, ऐसे ही हमने थ्री वेरिएबल देखा था, उसके एग्जाम्पल देखे थे सेल एजेंसी, और इसको सॉल्व करने के बजाय हम सीधा आते हैं K-Map SOP minimization. Sum of product, sum of product students आपको पता है कि सम यानी for example A plus B और प्रोडक्ट, प्रोडक्ट में जैसे A B plus B C, A B C plus A C, यानी सम ऑफ प्रोडक्ट यानी किसी भी प्रोडक्ट उनका सम, यानी बुलियन वेरिएबल जैसे A B C in plus में सी डी ई, तो ये होता है आपका एसओपी टर्म। तो मैं पहला पॉइंट पढ़ देता हूँ। The K-Map is used for simplifying Boolean expression to their minimal form. ये तो जाहिर सी बात है, अभी पॉइंट डिस्कस हुआ था। A minimized SOP expression contains fewest possible terms. जाहिर सी बात है कि हम बुलियन एक्सप्रेशन को मिनिमाइज क्यों करते हैं, जिससे हमारा लीस्ट से लीस्ट हार्डवेयर, यानी जो भी हार्डवेयर में जब हम इसको इम्प्लीमेंट करेंगे डिजिटल को, तो वो कम से कम यूज़ में आए और हमारा जो मतलब रिक्वायरमेंट है वो पूरी हो जाए। ठीक है, generally a minimum SOP expression can be implemented with fewer logic gates, जो कि मैंने आपको अभी बताया।
फिर हम स्टूडेंट्स, अब इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इस चीज़ को बहुत आप ध्यान से देखिएगा, ग्रुपिंग। ग्रुपिंग का रूल्स क्या होता है? सबसे पहला पॉइंट होता है स्टूडेंट्स कि वंस एंड जीरोस को एक साथ आप ग्रुप नहीं कर सकते। ये ग्रुपिंग क्यों करते हैं? एक्सप्रेशन को रिड्यूस करने के लिए। जैसे ये एक आप टू वेरिएबल के मैप देख रहे हैं, ये बी ए है, आ, इसके जीरो जीरो यानी बी बार ए बार में जीरो है, यानी मैक्स टर्म है और यहाँ पर मेन टर्म है वन। आप इन दोनों को एक साथ ग्रुप नहीं कर सकते, ये तरीका गलत है। हाँ, अगर जो एडजेसेंट है साइड बाय साइड, जैसे वन वन, इसको आप ले सकते हो, मीन्स वन वन का आप ग्रुप ले सकते हो, वन वन का ले सकते हो या जीरो जीरो का ले सकते हो, वन जीरो का नहीं ले सकते। फिर एक दूसरा रूल होता है डायगोनल वंस, यानी डायगोनल अगर इस तरीके से है, मैंने क्या बताया एडजेसेंट, इस तरीके से हो, इस तरीके से हो, इस तरीके से हो, उसको आप ले सकते हो। जैसे ये तो गलत है डायगोनली। अब जैसे मान के चलो इस तरीके से तीन वन है तो आप इसका साथ ग्रुप बना सकते हो और एक ग्रुप इसका बना सकते हो, यानी एक वन भी एक या एक से ज़्यादा बार में ग्रुपिंग में काम में आ सकता है। इस पॉइंट का ये कंक्लूजन है। आप किसी भी कंडीशन में डायगोनली यूज नहीं करेंगे। मीन्स पहला पॉइंट था वन और जीरो को आप ग्रुप नहीं बनाएंगे। दूसरा पॉइंट है डायगोनल वन, मतलब डायगोनल फॉर्म में आप चाहे भले वन हो या जीरो हो आप नहीं कर सकते। हाँ, एडजेसेंट में कर सकते हैं और चाहे भले ए वन एक बार में ज़्यादा यूज में हो रहा है, जैसे ये वन इसके साथ ग्रुप बना रहा है और ये वन इसके साथ भी ग्रुप बना रहा है, तो इस वन को आप यूज कर सकते हो ग्रुप बनाने के लिए, ठीक है। फिर अब हम देखते हैं ये एक हमारा ग्रुप है, ये सही है, ठीक है, हमने इस तरीके से बना लिया। ये गलत है, क्यों? क्योंकि जो हमारी ग्रुपिंग होगी वो टू की पावर में चलेगी, यानी या तो दो का ग्रुप हो सकता है या फिर टू की पावर वन, जैसे टू हो गया, टू की पावर टू यानी फोर का ग्रुप होगा, फिर टू की पावर थ्री यानी एट का ग्रुप होगा, यानी दो वन का ग्रुप हो सकता है, चार का हो सकता है या आठ का हो सकता है, तीन का नहीं बनेगा स्टूडेंट्स। जैसे अगला ये देख लीजिए आप, ये चार का है, ये राइट है, ये दो का है, ये राइट है, ये गलत है क्योंकि यहाँ तो वैसे भी ज़ीरो के साथ में पॉसिबल नहीं है, प्लस ये एक दो तीन चार पाँच ये इस तरीके से वैसे भी नहीं बन सकता। इसमें आपको क्या करना पड़ेगा, इसमें आपको एक ग्रुप ये बनाया, एक ग्रुप आपने ये बनाया और एक ग्रुप आपने ये बनाया, मतलब इसके अंदर तीन ग्रुप बनेंगे दो दो के। या फिर एक और तरीका है जो कि बिल्कुल सही है, जो कि, कि आप आ, इस चार का एक ग्रुप बना लिया ऐसे, ये चार का और एक ही बनाते हो तो दो ग्रुप हो गए, तो यानी ये ज़्यादा रिड्यूस फॉर्म है, मीन्स आप पाँच का एक साथ नहीं बना सकते। फिर दूसरी बात जो अगला पॉइंट मैं बता रहा था कि मिनिमम ग्रुप फॉर्म होने चाहिए, यानी ऐसा नहीं है कि आपने दो दो के पेयर इकट्ठे कर लिए, आप पहले देखें उसमें के मैप में कि के मैप में अंदर क्या क्या है। जैसे फॉर एग्जांपल यहाँ पर हम देख रहे हैं, चाहे तो हम एक ग्रुप इसका बना लूँ, एक ग्रुप इसका बना लूँ, एक ग्रुप इसका बना लूँ, लेकिन ऐसे तीन हो गए। अब हमारी ये रूल है कि ग्रुप मिनिमम हो, तो हम पहले देखें क्या मुझे चार के वन मिल रहे हैं ऐसे कि जिनका ग्रुप बन जाए। हाँ मिल रहे हैं, जैसे एक ग्रुप ये बन गया, इसमें एक ग्रुप ये बन गया चार के साथ में, क्योंकि आप जितना बड़ा ग्रुप बनाएंगे स्टूडेंट्स या जितना बड़ा ग्रुप बनने की उसमें संभावना है उतना ही रिडक्शन होगा। अब जैसे जो मैं बता रहा था, ये जो ले रहा था एग्जाम्पल, एक ग्रुप ये बना दिया, एक ग्रुप ये बना दिया, एक ग्रुप ये बना दिया, ये गलत है। चार का ये ले लिया, चार का ये ले लिया। कोशिश कीजिए पहले आप आठ का देखिए, क्या आठ नंबर ऑफ वंस मुझे ऐसे मिल रहे हैं कि जहाँ ग्रुप बन सकता है। जनरली आठ का आपके क्वेश्चन में आता नहीं है और बहुत रेयर होता है। आप देखेंगे चार का मिल जाएगा, जैसे ही चार का मिलेगा आप उसको सबसे पहले पिक कीजिए। फिर दूसरा देखिए चार का मिल रहा है, हाँ मिल रहा है, तो बस इतने में आपकी बात बन जाएगी। फिर for above rule group overlapping applicable, यानी इस रूल के लिए ग्रुप ओवरलैपिंग एप्लीकेबल है। जैसे हमने देखा ना, इसमें ये ये वंस है, इसके लिए भी ग्रुप बना रहे हैं और ये ये वाले वन इधर नीचे वाले के साथ में भी ग्रुप बना रहे हैं। ठीक है, अब इसमें तो ग्रुप ओवरलैप ही नहीं हो रहे, इसमें मिनिमम भी नहीं है इसमें, क्योंकि तीन है, इसमें दो ही है। ठीक है स्टूडेंट, तो ध्यान रखिए सबसे पहले कि हमें ग्रुपिंग का बहुत ध्यान में रखना है K-Map. अगर हमारी ग्रुपिंग बिल्कुल सही है तो हमारा बस फिर मुश्किल से विद इन वन से टू मिनट के अंदर हमारा क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। ठीक है, एक ग्रुप ये भी पॉसिबल होता है स्टूडेंट्स, जैसे आपने देखा कि जैसे वन वन और ये इस तरीके से है, तो ये वाला और ये मतलब साइड मोस्ट वाले भी ग्रुप, मतलब ये एक दो, ये मतलब ये दो इधर और दो इधर चार, ऐसे भी ग्रुप पॉसिबल है। फिर ये चार एक ग्रुप ये बन जाएगा और ये चार का एक ग्रुप बन गया, मतलब ये इसमें तीन ग्रुप हो गए। आप चाहें तो और भी ग्रुप बना सकते हैं, एक ही बना लिया, एक ही बना लिया, एक ही बना लिया, एक ही बना लिया, नहीं, हमें मिनिमम ग्रुप बनाने हैं। हमें मतलब साइड के सेल से भी बना सकते हैं, जैसे ये लेफ्ट मोस्ट हुआ हमारा, ये लेफ्ट मोस्ट हुआ और ये राइट मोस्ट हुआ, तो ये हमने इधर से ले लिया, ये हमने इधर से ले लिया। ठीक है, एक ग्रुप हमने क्या बनाया है, ये वाला चार का, और एक ये वाला, तो सारे नंबर ऑफ वंस कवर हो गए। तो इसमें हमारे तीन चार के चार वंस के ग्रुप बने। ठीक है स्टूडेंट्स, और एक और तरीका है, चाहे तो आप ये टॉप और इससे भी ले सकते हैं, जैसे ये ले लिया, ये ले लिया और ये वाला ले लिया, लेकिन बेटर ये है कि मैं आपको ये वाला सजेस्ट करूंगा। ठीक है, फिर मैपिंग का स्टैंडर्ड एसओपी एक्सप्रेशन, जैसे हमारे तीन वेरिएबल हैं, मैं इसके पॉइंट्स पढ़ देता हूँ फिर आपको मैं क्लियर करूंगा। अब one is placed on a K map for each product term in expression, मतलब हर एक प्रोडक्ट टर्म में जो वन है हमारा, हमने बताया था कि एसओपी में हर एक मेन टर्म को वन से मतलब लिखा जाता है। Each one is placed in a cell, मतलब हर एक जो वन इस जिस सेल में प्लेस होता है corresponding to the value of product term, यानी जैसे सपोज अगर हमारा यह वन आ रहा है तो स्टूडेंट ये क्या टर्म होगी, A bar B bar C. क्यों? क्योंकि ए और बी यहाँ पर जीरो जीरो है, आप रो में देख रहे हैं, और सी यहाँ पर वन है, तो A bar B bar C. तो मतलब यही बता रहा है कि जहाँ जहाँ वन है हमें उसे कॉरस्पॉन्डिंगली देख लेना है, बस हमें ये देखना है कि वो वेरिएबल जीरो को रिप्रेजेंट कर रहा है या वन को रिप्रेजेंट कर रहा है। अगर जीरो को रिप्रेजेंट कर रहा है तो उसका कॉम्प्लीमेंट फॉर्म लिखा जाएगा, और अगर वो वन को रिप्रेजेंट कर रहा है तो वो अनकॉम्प्लीमेंट, मतलब सिंपली जो उसकी वैल्यू है, मतलब जो उसका मतलब सपोज सी है तो सी लिखा जाएगा, और अगर वहाँ मतलब जीरो है तो सी बार लिखा जाएगा। जैसे कि फॉर एग्जांपल मैंने बताया, अगर सपोज मान के चलिए वन यहाँ प्लेस होता तो यहाँ पर ही वन वन तो ए बी और यहाँ पर वन है तो सी, मतलब ये मैंने लिख मेंशन किया हुआ है ए बी सी से लिखा जाएगा। आ, एक एग्जांपल दे रखा है, for the product term as one goes in the one zero one, one zero one कौन सा है, वन जीरो वन, ये वाला, ये वाला वन जीरो और उधर से वन, यहाँ पर अगर वन है तो क्या होगा, ए बी बार और सी। ठीक है स्टूडेंट्स, ये छोटा मोटा आपको ध्यान रखना है, बिल्कुल बेसिक से चलेंगे तो के मैप बहुत इजीली आपसे सॉल्व हो जाएगा। ठीक है, अब ये हमारे ये थे, जैसे ये वन वन प्लेस्ड है, है ना, अभी हम ग्रुपिंग नहीं कर रहे हैं, अभी जस्ट हम इसको देख रहे हैं कहाँ कहाँ है। एक तो A bar B bar C bar पे है, एक A bar B bar C पे है, एक हमारा ए बी सी बार पे है और दूसरा हमारा A B bar C bar पे, मतलब ऐसे। ठीक है, अभी आप प्रैक्टिस के लिए देख लीजिए, मैंने बोला A bar B bar C bar plus A bar B bar C, A bar B bar C ये वाला plus A B C bar और A B bar C bar. ठीक है, अब प्रैक्टिस के लिए आप इसको सॉल्व कर लीजिए, इसको मतलब एक्सप्रेस स्टैंडर्डाइज कर लीजिए, जो भी करना है। लेकिन अगर हमें इसको रिड्यूस करना है तो इसका रिड्यूस का शायद मैंने दिया नहीं है, तो हम इसको कैसे सॉल्व करेंगे स्टूडेंट्स। एक ग्रुप तो हमने ये बना लिया, चार का हमारे कहीं से पॉसिबिलिटी दिख रही है, नहीं दिख रही। ठीक है, तो एक ग्रुप हमने ये वाला बना लिया और एक ग्रुप हमने ये बना लिया। ठीक है, तो इस ग्रुप को हम बनाएंगे तो क्या होगा, अब जैसे इसमें सी जीरो से वन जा रहा है तो हम उसको छोड़ देंगे, क्या रहेगा A bar B bar plus, अब इसमें बी वन से जीरो जा रहा है तो उसको छोड़ देंगे, सिर्फ हम रखेंगे ए ए सी बार, यानी इसका क्या आंसर हुआ A bar B bar plus A C bar, ये रिड्यूस होके आ गया। तो आप देखें कि कितना इजीली ये रिड्यूस होके आ गया। और अगर ये सारे आप एक्सप्रेशन देखें तो इसमें आप देखें A bar B bar common लेंगे तो सी प्लस सी बार यानी वन हुआ, तो यानी ए बार बी बार आया, और इसमें आपने ए कॉमन लिया तो बी सी बार आया, ए सी बार कॉमन लिया तो B plus B bar one हुआ, रिड्यूस हो गया, इजीली रिड्यूस हो गया ये भी। लेकिन अगर जहाँ बुलियन एक्सप्रेशन थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड है या बड़ा है तो वहाँ के मैप बहुत इजीली सॉल्व करता है, यानी यहाँ आपको दो लाइन में लिखना पड़ा बुलियन अलजेब्रा से, के मैप से आपने सिंपली एक लाइन में लिख करके ख़त्म किया आंसर को। फिर स्टूडेंट हम देखते हैं three variable K map. Three variable K map में आप जैसे कि देख रहे हैं ये ज़ीरो फोर, ये दरअसल ये सिंबल है, मैंने आपको बताया था एस ओ पी का, ये जो आपका सबमिशन होता है, तो ज़ीरो फोर यानी बी बार सी बार, ये रहा आपका ज़ीरो ज़ीरो मतलब ज़ीरो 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 पे, और फोर पे कितना हो गया वन ज़ीरो ज़ीरो पे यहाँ पर है। तो एक ग्रुप बनाया, तो ये ए को तो हम छोड़ देंगे क्योंकि अगर ट्रांजिशन हो रहा है जीरो या वन या वन से जीरो, तो उस हम वेरिएबल को कंसीडर नहीं करते हैं। सिंपल इसका देखा तो ये जहाँ पर जीरो जीरो है इस कॉरस्पॉन्डिंग कॉलम के अगेंस्ट, तो ये हो गया बी बार सी बार। ऐसे ही ये बहुत सारे एग्जाम्पल हैं। सपोज मैं ये वाला एग्जाम्पल ले लेता हूँ जीरो और टू, तो ज़ीरो तो यहाँ पर हो गया और टू क्या सा होगा, zero one zero zero, zero one zero. तो ये ग्रुप बना है इधर से और इधर से, तो ये क्या होगा, क्योंकि इसमें ए बार रहेगा और इसमें क्या चेंज हो रहा है, बी चेंज हो रहा है, तो सिर्फ ए बार सी बार रहा। इसको स्टूडेंट्स आपको बाय हैंड लिखना पड़ेगा, प्रैक्टिस करनी पड़ेगी, तभी आपको समझ में आएगा। क्यों? क्योंकि मैं ठीक है इसका बोर्ड लेक्चर बना दूंगा एक, लेकिन जब तक आप प्रैक्टिस नहीं करेंगे तब तक आपका मतलब इसके अंदर हाँ मतलब प्रैक्टिस मतलब हैंड आपका प्रॉपरली बैठेगा नहीं। इसी तरीके से फोर वेरिएबल है। फोर वेरिएबल के लिए मैं आपको आ, एक बार के लिए असाइनमेंट पॉइंट ऑफ व्यू से मतलब छोड़ता हूँ। फोर वेरिएबल को डिस्कस करने से पहले मैं उसको बोर्ड पे ज़्यादा ढंग से क्लियर करूँगा, ठीक है। फिर ये फोर वेरिएबल के और सारे हैं एग्जाम्पल। अब मिनिमाइज मतलब determining the minimum SOP expression from the map. अब मिनिमम निकालना है जो कि मैं डिस्कस कर रहा था। जैसे कि आप देख पा रहे हैं स्टूडेंट्स, यहाँ पर सबसे पहले इतने सारे हैं, तो ये दो दो चार, सबसे पहले तो ये आठ का ग्रुप बन गया, ठीक है। फिर ये फोर का बन गया एक ये, और फिर ये टू का एक ये बन गया। सबसे पहले आठ का, फिर ये फोर का, और फिर ये टू का। आठ में बना तो हमने देखा ये तो सारे चेंज हो रहे हैं, सिर्फ बी रखा, तो ये एरो बी ही बता रहा है। ये टू में क्या रखा, इसमें ए रहा, ए और सी बार डी, और इसके अंदर ये चार में ए बार और इसमें सी, मीन्स ये आंसर क्या है, B plus A bar C plus A C bar D. बहुत इजीली सॉल्व हो जाता है स्टूडेंट्स। बस मेन चीज़ ये है कि आपको ग्रुपिंग का देखना है बस। जैसे कि अब आप इसमें देख सकते हैं, इसमें ये सिंग, हाँ एक चीज़ और, अगर कहीं भी मतलब ग्रुप नहीं बन रहा है, जैसे सिंग यहाँ पर सपोज यहाँ पर ये एक ग्रुप बन गया, एक ग्रुप ये बन गया, अब ये किसी के साथ अपना ग्रुप नहीं बना सकता, तो इसको हमें सिंगल ही कंसिडर करना होगा। जैसे इसमें हमने देखा इस वाले में तो ए बी मिल गया, इस वाले में हमने देखा तो बी सी ये रहा सामने, और ये A bar B bar C bar. अब आप इससे इससे ज़्यादा ये सॉल्व नहीं हो सकता, ठीक है। अब जैसे इसमें हमने देखा तो ये एक तो ऊपर का टॉप और बॉटम का हमने ले लिया, एक तो चार का ये बन गया, एक ग्रुप ये बन गया और तीसरा ग्रुप ये बन गया, मतलब इसमें तीन ग्रुप बन गए, ठीक है स्टूडेंट्स। तो इसको आप देखना और इसको सॉल्व करना, B bar plus A bar C bar plus A C, ठीक है। अब हम ट्रूथ टेबल से भी डायरेक्टली मैप कर सकते हैं, लेकिन अभी के लिए मुझे ऐसा लगता है कि आ, आज के लिए आपको इसको प्रैक्टिस करनी चाहिए। ट्रूथ टेबल से मैपिंग को मैं आगे डिस्कस करूंगा। तब तक के लिए आज आप लोगों का जैसे इस लेक्चर को देखें दो तीन बार दोबारा से मतलब इसको मतलब वॉच आउट करें और फिर आप देखें कि किस तरीके से K-Map से रिडक्शन पॉसिबल होता है।
ठीक है? और मेन चीज़ मैंने बताया, सबसे पहले तो ग्रुपिंग का ध्यान रखना है, उनके रूल्स का ध्यान रखना है, और कोई भी वेरिएबल ट्रांजिट हो रहा है, ट्रांजिट हो रहा है यानी जहाँ जीरो से वन हो रहा है, वन से जीरो हो रहा है, उसको छोड़ देना है। ये zero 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 one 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 zero, ये वाले zero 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 one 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 zero, ये कैसे आया, ये आपको ध्यान में रखना है। और मेन चीज़ आपको अपने नंबर सिस्टम को स्ट्रॉन्ग कर लेना है, क्योंकि आपके नंबर सिस्टम था ही नहीं सिलेबस में, बट मैंने उसको इसीलिए किया क्योंकि डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक्स में एंट्री का सबसे फर्स्ट स्टेप आपका नंबर सिस्टम ही होता है। ठीक है स्टूडेंट्स, तो तब तक अपना ध्यान रखें इस कोरोना महामारी में। मेन चीज़ अपनी स्टडी को कंटिन्यू रखते रहें और अपनी फैमिली का भी ध्यान रखें, और उम्मीद करते हैं कि जल्दी ही आपके कॉलेजेस की क्लासेस, ऑफलाइन क्लासेस स्टार्ट हो जाएंगी। तब तक के लिए थैंक यू सो मच।